अस्सलाम वालेकुम, welcome to Khan's kitchen. आज मैं आपको सिखाऊंगा एक वीडियो के अंदर दो रेसिपी। ये है chettinad chicken tikka और उसी से बनाएंगे फिर हम Biryani. तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसको बताऊंगा। तो फर्स्ट स्टेप में हमें कुछ मसालों को रोस्ट करना है, गरम मसालों को, और इसका जो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका पूरा डिटेल मिल जाएगी कि इसकी क्वांटिटी कितनी है और कौन-कौन से मसाले हैं। इनको हल्का सा रोस्ट करना है स्लो हीट पर। आजकल मार्केट में काफ़ी फेमस है Behrouz Biryani, तो उनका जो प्रोसीजर है वो इसी तरह का है और आप इसको बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। इसमें फ्लेवर आप कोई सी भी रख सकते हैं जो आपको पसंद हो टिक्का बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम इसको बारीक पीस लेंगे। तो पहले हम बनाएंगे chettinad chicken tikka. तो इसके लिए मैंने ये कुछ प्याज ली है, जो सेंटर पार्ट होता है छोटी वाली प्याज का, वो लिया है, और थोड़ा सा kadi patta, थोड़ी सी हरी मिर्च। इनको थोड़ा सा तेल डाल के इसको हल्का सा फ्राई करना है। आप किसी भी तरह का टिक्का मसाला लेकर उसी को फॉलो कर सकते हैं। आप बेसिकली इसको पहले हमें chicken tikka बनाना है पैन के अंदर। और ये मैंने जिंजर गार्लिक लिया है क्रश किया हुआ, जो बारीक चॉप हुआ हुआ, और ये टू के जी बोनलेस चिकन थाई है। इन मसालों की जो फ्लेवर है बहुत ही ज़बरदस्त होती है और ये chettinad chicken के नाम से फेमस है, साउथ इंडिया का है ये, और बहुत ही ज़्यादा मज़े का होता है। इसको आप एज ए स्नैक भी खा सकते हैं और आप इसको हल्का सी ग्रेवी भी बना के खा सकते हैं। तो इसको फ्राई करेंगे हम हाई फ्लेम पर। अब इसमें हम ऐड करेंगे जायके के मुताबिक सॉल्ट, तो आप ये अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसमें ऐड कर लें। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने मसाला तैयार किया था, रोस्ट करके उसको पीसा था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही अच्छी फ्लेवर होती है इन मसालों की, बहुत ही ज़्यादा आप इसको एंजॉय करेंगे। तो अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। तेज़ फ्लेम के ऊपर आपको इसको फ्राई करना है और इसको लगातार अभी फ़िलहाल हम चलाते रहेंगे, जिससे ये हमारे पैन के ऊपर स्टिक ना हो। इसके बाद हम इसके अंदर हाफ लेमन डालेंगे। आप इसको थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, क्योंकि हमने मिर्चें पहले भी ले रखी हैं जो कि इसमें हमने रोस्ट किया था मसाला उसमें थी। इसको सिर्फ कलर के लिए हम इसमें रेड कश्मीरी लाल मिर्च मिला रहे हैं। अब इसका जो कलर है बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया, खूबसूरत हो गया।
तो फ्रेंड, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से आपको हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अगर आपको इसी तरह से खाना है तो आप इसको कवर कर दीजिए तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए और गैस को स्लो कर दीजिए। बट हमें इसकी बनानी है Biryani, तो हम इसको कवर नहीं करेंगे। और अब हम इसको थोड़ा सा और फ्राई करके तेज़ आंच पर इसको स्टॉप कर देंगे, क्योंकि हमें अगर हम इसको अभी फुल कुक कर लेंगे तो फिर हम इसको Biryani में जब ये कुक होगा तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें मज़ा नहीं आएगा। जो सेकंड स्टेप है, इसको हमें टिक्के को Biryani में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए हमने 400 ग्राम दही लिया है और तकरीबन 500 ग्राम प्याज को ब्राउन कर लिया था, उसको हम इसमें क्रश करके ऐड कर देंगे। एक कप चॉप चॉप हुआ हुआ हरा धनिया और पुदीना इसमें ऐड करेंगे। तो जितने भी इंग्रेडिएंट मैं अभी इसके अंदर मिलाऊंगा उसकी डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो इसके अंदर हम Biryani मसाला मिलाएंगे और तीन tablespoon ginger garlic paste add करेंगे, एक लेमन जूस इसमें ऐड करेंगे। ये मेरे पास फ्रीज़ हुआ हुआ रखा था जिंजर गार्लिक पेस्ट, तो मैंने इसको ऐसे ही क्रश करके डाल दिया है। और तो इसमें थोड़ी सी हल्दी, नमक, मिर्च और तकरीबन आधा टेबल स्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ी लौंग, हरी इलायची, ये सारी डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगी। क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है इसलिए मैंने सारी चीज़ें मिला दी हैं, हरी मिर्चें वगैरह। अब आप इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रीड कर लें या ऊपर आपको स्क्रीन पर मिल जाएंगी सारी चीज़ें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ब्राउन जिस ऑयल में हमने ब्राउन ओनियन करी थी उसका हाफ ऑयल इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम तैयारी करेंगे राइस की। तो हमने लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस लिया है और इसको हम बॉईल करेंगे। तो पानी के अंदर हमने थोड़ा सा तेज़पात, दालचीनी, लौंग, हरी इलायची ऐड करने के बाद जब पानी उबलने लगेगा तो हम इसके अंदर राइस ऐड कर देंगे। और 75% होने के बाद हम इसमें से थोड़े राइस निकाल लेंगे और हम उसको अपने मैरिनेशन के ऊपर डालेंगे। थोड़ा सा केवड़ा वाटर डालें राइस डालने से पहले। तो ये बात दिमाग में रखें कि पहली जो बार हम राइस डाल रहे हैं ये हमारे 75% कुक हैं, क्योंकि दही और इसका जो मॉइस्चर होगा उसके साथ ये कुक हो जाएंगे। अब हम जो दूसरी बार निकालेंगे वो तकरीबन 30 सेकंड के बाद निकालेंगे राइस, क्योंकि राइस अभी हमारे बॉयल हो रहे हैं। तब ये दूसरी बार हमने निकाला तो ये 80-85% हो चुके हैं। अब हम जब तीसरी बार निकालेंगे तो 90% हो जाएंगे और जो लास्ट में निकालेंगे वो तकरीबन 95% कुक होंगे।
राइस डालने से पहले उसका बिल्कुल पानी अब ड्रेन कर लें। और अब इसके अंदर हम डाल रहे हैं सैफ़्रॉन। इसकी खुशबू जो है बहुत ही अच्छी है और Biryani को हम दम करके बनाएंगे तो इसकी खुशबू पूरे राइस में फैल जाएगी। और जो बचा हुआ हमारा प्याज का तेल था ब्राउन जिसमें हमने ओनियन की थी, वो हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त इसमें से खुशबू आ रही है। और तकरीबन फोर टेबल स्पून इसके अंदर हम ऐड करेंगे देसी घी। इसका बहुत ही अच्छा इसमें अरोमा आएगा। और इसके बाद हम इसको सील कर देंगे आटे से। उसके बाद तकरीबन सात मिनट हम इसको पकाएंगे फुल फ्लेम पर, जब तक कि इसके अंदर हमारा दही जो है वो खुश्क ना हो जाए। तो पाँच से सात मिनट इसको फुल फ्लेम पर, और उसके बाद हम इसको कर देंगे बिल्कुल लो हीट पर। हमने कुक किया है तकरीबन थर्टी फाइव मिनट और उसके बाद हम इसको खोल रहे हैं तो ज़बरदस्त इसके अंदर से खुशबू आ रही है। फ्रेंड्स, ये Biryani दिखने में तो आपको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी, बट ये बनाने में ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सिर्फ थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, बट बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है और आप इसको बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। टिक्का आप कोई सा भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस तरह का आपको फ्लेवर पसंद हो, कोई रेडीमेड मसाला हो टिक्के का, वो भी आप इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप टिक्का बनाने के बाद इसको इसी तरह से फॉलो करेंगे तभी बेहतरीन आपकी टिक्का Biryani बनेगी। और जैसा कि आप लोग देखते हैं कि Behrouz Biryani, तो आप अगर चाहते हैं कि Behrouz के स्टाइल में आप Biryani बनाना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से बोनलेस चिकन लीजिए, बोनलेस थाई लीजिए और उसको इस तरह से step by step step by step इसको फॉलो कीजिए और इस Biryani को एंजॉय कीजिए। दुआ में याद रखिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बता दिया करिए और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, अल्लाह हाफिज़।